10 दिसंबर 1948 को सैयुक तराश्ट ने मानव अधिकारों को अपनाया था, ये अधिकार किसी भी मानव के मूल अधिकार होते हैं। इस वीडियो के जरीए हम जानेगे अपने 30 मानव अधिकार। सबसे पहला अधिकार है राइट तो एकुलिटी, हम सब आजाद पैदा हुए है और हम सब के साथ समान तरीके से व्यवहार होना चाहिए। ये अधिकार सब के है चाहे हमारे में कितना भी मदभेद क्यों न हो। हम सब के पास आजादी व सुरक्षा से जीने का अधिकार है, हम किसी के गुलाम नहीं है और नहीं कोई हमें अपना गुलाम बना सकता है, किसी के पास कोई अधिकार नहीं है हमें सताने का, हम सब के पास समान अधिकार है कानून का इस्तमाल करने का, हम सब कानून की तो बीना किसी वजह के किसी के पास कोई अधर नहीं है हमें कैड में रखने क अगर हमारे पर कानूनी कारवा ही होती है तो यह सबके सामने होनी चाहिए। किसी पर कोई इलजाम नहीं लगाना चाहिए जब तक ये साबित न हो जाए बिना किसी वजह कि किसी के पास कोई अधिकार नहीं है हमारी निजी जिंदगी में धाकेल करने का हम अपने देश में कही भी जा सकते हैं किसी के पास कोई अधिकार नहीं है हमें रोकने का अगर हमें डर है कि हमारे देश में हमारे साथ बुरा बरताव होगा तो सुरक्षा के लिए हमारे पास अधिकार है किसी दूसरे देश में जाने का हम सब के पास अधिकार है किसी देश से संबंध रखने का सब के पास अधिकार है शादी करने का और परिवार बसने का, हम सब के पास अधिकार है चीजों पर मालिकाना हक रखने का, कोई हमसे हमारी चीज नहीं चीन सकता बिना किसी वज़े है के, हम उस चीज पर भरोसा कर सकते हैं जिस पर हम भरोसा करना कहते हैं, हम अपनी मर्जी का द्धरम चुन सकते हैं और बल भी सकते हैं ecc. हमारे पास हक है अपनी मर्जी का व्यवसाइच चुनने का। मोज़गां सबकर ना het हम सब के पास अधिकार है अपने देश की सकार के चुनाव का हिस्सा बनने का हम सब के पास अधिकार है उचित दाम पर जीने के लिए सामान खरीदने का और और अगर हम बीमार है तो हर किसी के पास अधिकार है उचित वेजरिट पर काम करने का और ट्रेड उनियन का हिस्सा बनने का हम सब के पास अधिकार है अपने काम से रिलिक्स करने का, हम सब के पास अधिकार है कच्छी जिन्दगी जीना का, हम सब के पास अधिकार है इशिक्षा लेने का, हमें अपनी क्रियेटिव चीजों पर कॉपी राइट लेने का हग है कॉपी राइट की मदद से कोई हमारी क्रियेटिव चीजों की कॉपी नहीं बना सकता बिना हमारी मर्जी के देश में ऐसा कानून होना चाहिए जिसकी मदद से हम ये अधिकार एंज़ोई कर पाएं हमारी दूसरों के प्रती जिम्मेदारी बनती है हमें अपने साथ उनकी अजादी का भी ध्यान रखा चाहिए ये अधिकार हमसे कोई नहीं चीन सकता कृपया इस वीडियो को लाइक करें और चानल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद